हेलो एवरीवन, जय श्री राम बच्चों। कैसे हैं आप सब? सभी अच्छे हैं? देखो बच्चों, व्याकरण की बुक में से पाठ नंबर एक, हमारी भाषा, आज हम इसका एक्सप्लेनेशन करेंगे, यानी इसे समझेंगे, ठीक है? तो इसको समझने से पहले हम अपना श्लोक शुरू करेंगे, फिर उसके बाद इस चैप्टर को समझेंगे। ओके, अंडरस्टैंड? तो सभी बच्चे close your eyes, join your hands. सुखार्थिन कृतो विद्या नास्ति विद्यार्थिन सुखम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। ओपन your eyes बच्चों। तो सभी बच्चे इस पाठ को ध्यान से समझेंगे, ठीक है? तो हमारे चैप्टर का क्या नाम है? क्या नाम है हमारे पाठ का? हमारी भाषा। तो सबसे पहले समझेंगे भाषा के कितने रूप होते हैं और हम अपनी भाषा को किस प्रकार एक दूसरे को समझाते हैं। तो हम सबसे पहले समझेंगे भाषा क्या है, ठीक है, और भाषा के कितने रूप हैं। तो भाषा के कितने रूप हैं उससे पहले समझेंगे भाषा किसे कहते हैं। अपने विचारों का आदान प्रदान करना ही भाषा कहलाता है, यानी कि अपने विचारों को एक दूसरे को समझाना बोलकर या लिखकर, तो ये क्या हमारी भाषा कहलाती है। यानी अपने विचारों को आदान प्रदान करना ही भाषा कहलाता है। देखिए अब ये पहला पिक्चर है, इसमें कुत्ता क्या कर रहा है? भौं भौं कर रहा है।
ये अपनी बोली बोल रहा है और मनुष्य अपनी बोली बोलता है। ठीक? मनुष्य ही नहीं, बल्कि पशु पक्षी भी बोला करते हैं। पशु पक्षी बोलते हैं ना? लेकिन पशु पक्षियों की बोली को समझकर न तो दोहराया जा सकता है और न ही दोबारा प्रकट किया जा सकता है, यानी व्यक्त किया जा सकता है। अब देखेंगे भाषा के चार कार्य होते हैं। भाषा के चार कार्य होते हैं। बोलना, सुनना, लिखना और पढ़ना, जिसमें एक बोलता है और दूसरा उसे सुनता है। इसी प्रकार एक लिखकर अपने मन के भाव प्रकट करता है तो दूसरा पढ़कर उसे समझता है। तो ये हमारे भाषा के चार कार्य हैं। तो ये सभी की आई थिंक सभी की समझ में आया होगा। तो हम इस चैप्टर के विषय में पढ़ेंगे थोड़ा पिक्चर देखकर भी। देखिए, ये अमित है और इसके पास ये कुत्ता है। कुत्ता भौं भौं करके कुछ कहना चाह रहा है। कुत्ता कुछ अमित को समझाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अमित समझ नहीं पा रहा क्योंकि इसकी कोई बोली नहीं है, इनका कोई वाक्य नहीं है। दूसरी पिक्चर है तोता। तोता कुछ कहना चाह रहा है, पर ये बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं क्योंकि ना कुत्ता बोल सकता है और ना ही तोता बोल सकता है। इनकी कोई भाषा नहीं होती। ठीक? अब नीचे देखेंगे, भैया मुझे कोई नया खिलौना दिखाइए। इसको समझने से पहले आपको समझना है कि भाषा के कितने रूप होते हैं, यानी भाषा कितने प्रकार की होती है। भाषा के दो रूप होते हैं। नंबर एक मौखिक भाषा और नंबर दो लिखित भाषा। मौखिक भाषा किसे कहते हैं? मौखिक भाषा को यानी बोलकर अपनी बात कहना भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। यानी कि हम किसी से कुछ बोलना चाह रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, तो वो हमारी मौखिक भाषा है। और किसी को हम लिखकर समझा रहे हैं, जैसे आपने कोई पत्र लिखा और आपने अपने पत्र को किसी मैम को दिखा दिया या अपने पेरेंट्स को दिखाया लिखकर, तो वो क्या हुआ हमारी लिखित भाषा। बोलकर प्रकट करना मौखिक भाषा और लिखित यानी कि लिखकर अपनी बात कहना भाषा का लिखित रूप कहलाता है। बोलकर अपनी बात कहना भाषा का मौखिक रूप है और लिखकर अपनी बात कहना भाषा का लिखित रूप है। तो ये है हमारी मौखिक भाषा और लिखित भाषा। अब इस पिक्चर में है देखिए, ये लड़की खिलौना मांग रही है दुकानदार से। इसने सिर्फ बोला है और दुकानदार इस चीज़ को समझ गया कि इसने खिलौना मांगा है, तो इसने बोलकर समझाया, यानी कि मौखिक भाषा। इसमें है देखिए यह गुड़िया बहुत सुंदर है, इसे पैक कर दीजिए। इसने यहाँ क्या बोला है, इसने भी यहाँ बोलकर समझाया है, इसने कुछ लिखा नहीं है। तो ये है हमारी मौखिक भाषा। ठीक, आपस में बातचीत करना, जैसे आप अपनी मम्मा से बात करते हो कि मम्मा मुझे कुछ खाना है, मम्मा कुछ है, मुझे कुछ चाहिए, तो आपस में आप मम्मा से बात करते हो ना, ऐसे ही भाषा के द्वारा हम अपने बोलकर अपनी बातों को दूसरे तक पहुंचा सकते हैं, तो उसे हम मौखिक भाषा कहते हैं। ठीक, नेक्स्ट पेज नंबर। अब देखिए ये है जैसे आपकी मम्मा है और ये आप हो, ठीक है। माँ बेटी को पढ़ा रही है और बेटी सुनकर समझ रही है। जैसे मम्मा आपको पढ़ा रही हैं और आप सिर्फ समझ रहे हो, ना कि लिख रहे हो। यह भाषा का मौखिक रूप है, यानी जब हम अपनी बात बोलकर कहते हैं, जब हम अपनी बात बोलकर कहते हैं तो वो कौन सी भाषा होती है, मौखिक भाषा। अब इसमें क्या है, देखो ये बच्चा लिख रहा है, इसके आगे नोटबुक है और पेन है, ये लिख रहा है। तो नितिन पत्र लिख रहा है और उसका मित्र उसे पढ़कर समझा रहा है। ठीक, ये समझा रहा है और ये यहाँ लिख रहा है। यानी जब हम लिखकर अपनी बात कहते हैं तो ये हमारी लिखित भाषा है। अब देखेंगे पशु पक्षी। पशु पक्षी ना तो बोल सकते हैं और ना ही वो कुछ कह सकते हैं, लेकिन पशु पक्षियों की अपनी भी एक बोली होती है, जिसके द्वारा वो पशु पक्षी आपस में बात करते हैं। लेकिन वो हमारी तरह ना ही लिख सकते हैं और ना ही हमारी तरह बोल सकते हैं, क्योंकि उनका कोई वाक्य नहीं होता, सिर्फ उनकी बोली होती है। अब देखो, जैसे नीचे है कोयल, कोयल की बोली होती है कूकना, ये और कुछ नहीं बोल सकती, सिर्फ अपनी बोली बोलेगी। मेढक टर्राना, सिर्फ मेढक टर्राएगा और कुछ नहीं करेगा, क्योंकि इसकी बोली टर्राना है। ठीक। अब है हाथी चिंघाड़ना, क्योंकि इसकी बोली है। बकरी मिमियाना, शेर दहाड़ना, शेर दहाड़ना, चिड़िया चहचहाना, घोड़ा हिन हिनाना, कबूतर गुटरगू करना, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करना और कौवा काँव काँव करना। ये इनकी बोली है, इनकी भाषा नहीं है, इनकी बोली है। ओके, इस तरीके से आपको समझना है कि भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। और भाषा किसे कहते हैं? विचारों का आदान प्रदान ही भाषा कहलाता है, यानी कि अपनी भाषा को बोलकर या लिखकर किसी दूसरे के सामने प्रकट करना ही भाषा कहलाता है। ओके, अंडरस्टैंड? इस तरीके से आपको पहले रीड करना है, फिर इस चैप्टर को समझना है।